Hi everyone, welcome to my channel cooking journey. दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ साबूदाने की खीर की recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार विजिट कर रहे हैं, देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। साबूदाने की खीर बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप साबूदाना। मार्केट में आपको इजीली ये मिल जाएगा। और साबूदाना दोस्तों दो तरह का होता है, एक इसी साइज़ का होता है और एक इससे बड़े साइज़ का होता है। इससे बड़े वाले साइज़ का जो साबूदाना होता है उसे अक्सर हम नमकीन वगैरह में इस्तेमाल करते हैं और इस साइज़ का जो ये साबूदाना होता है इसे हम खिचड़ी बनाने में और खीर बनाने में इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस साबूदाने को बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने इसमें पानी डाला है और ये पानी कितना ज़्यादा क्लाउडी हो गया है। तो हमें इसे तब तक साफ़ करना है जब तक कि इसमें ये जो क्लाउडी वाटर है ये आना बंद हो जाए। तो लगभग तीन से चार बार लग जाएंगे आपको इसे अच्छी तरह से साफ़ करने में। तो देखिए दो तीन बार मैं इसे अच्छे से वॉश कर चुकी हूँ एंड अब लास्ट में आप देख सकते हैं कि इसमें जो पानी है वो बिल्कुल साफ़ है, पानी हमने डाला है तो बिल्कुल भी क्लाउडी नहीं है। अब हमें इसे भिगोना है, बट हमें इसे इतने सारे पानी में नहीं भिगोना है। तो देखिए हमने आधा कप साबूदाना लिया था, उसके हिसाब से हम इसमें आधा कप ही पानी रखेंगे भिगोने के लिए। साबूदाने को कभी भी बहुत ज़्यादा पानी में नहीं भिगोना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी में इसे भिगोएंगे तो उसके बाद आप इससे जो भी चीज़ बनाएंगे वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, काफ़ी ज़्यादा ये गल जाएगा उसमें। तो देखिए बिल्कुल हमें इतना पानी डालना है कि इसमें अच्छे से बस डूब जाए, उससे ज़्यादा इसमें पानी ना हो। एक घंटा भिगो लिया मैंने साबूदाने को, अच्छी तरह से ये फूल गया है। तो देखिए मैं आपको इसे प्रेस करके दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे से इसका एक एक दाना जो है वो टूट रहा है। अब हमें क्या करना है, कढ़ाई रखनी है गैस पर और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया है और उसमें मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच देसी घी और इसमें मैं कुछ ड्राई फ्रूट जैसे कि काजू और बादाम, इन दोनों को मैंने हाफ हाफ कट कर लिया बीच में से और थोड़ा सा इसे मैं भून लूँगी। बहुत ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं होने देना है हमें और थोड़ा सा इसका हल्का सा कलर चेंज होने लगे, खुशबू आने लगे, उसी वक्त मैंने इसमें किशमिश डाल दिया है। एंड किशमिश को हमें बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं भूनना है क्योंकि एकदम से ये फूलने लगती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे जस्ट डाला और इसमें से निकाल लिया है और इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हम बाद में यूज़ करेंगे। अब ये जो बचा हुआ देसी घी है इसमें हम ऐड करेंगे एक इलायची। तो खीर में इलायची का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप यहाँ इलायची पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इलायची पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो उसे लास्ट में खीर में डालिएगा।
और उसके बाद में ये जो हमने साबूदाना भिगो कर रखा था ना, अगर इसमें थोड़ा बहुत पानी है भी तो उसे निकाल दीजिए और बाकी का साबूदाना इसमें डाल करके हमें अच्छे से घी में भून लेना है। दोस्तों, ऐसा करने से ये बहुत ही अच्छी एक ट्रिक है, क्योंकि सभी लोगों को प्रॉब्लम आती है मोस्टली कि हम जब भी साबूदाने की खीर बनाते हैं तो दूध में डालने के बाद में वो अक्सर फट जाती है। कई बार ऐसा होता है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, बट ये ट्रिक अगर आप आजमाते हैं ना, साबूदाने को पहले अच्छी तरह से भून लेते हैं अगर आप देसी घी में, तो डेफिनेटली श्योरिटी के साथ मैं बोल सकती हूँ आपकी ये जो खीर है इसमें बिल्कुल भी नहीं फटेगी। इसमें दूध डालने के बाद में बिल्कुल भी दूध नहीं फटेगा और बहुत ही लाजवाब खीर बन के तैयार होगी। तो लगभग दो मिनट तक मैंने इसे अच्छे से भून लिया है घी में और लगातार इसे चलाते हुए भूनना है, तो एकदम से देखिए फूलने लगता है साबूदाना। और अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो दूध ऐड करने के लिए मैं पहले से बता दूं आपको, यहाँ पर कच्चा दूध नहीं लेना है। साइड बाय साइड मैंने यहाँ पर दूध भी बॉईल कर लिया था, तो यहाँ पर ये बॉइल्ड मिल्क मैं फुल क्रीम मिल्क ऐड कर रही हूँ। आधा के जी मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ, मतलब आ, मैंने पूरा एक लीटर दूध नहीं डाला है, आधा लीटर से शायद थोड़ा सा ज़्यादा होगा क्योंकि मैंने इसको मेजर करके नहीं डाला है। तो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको इसमें जितना मिल्क ऐड करना है आप इसमें ऐड कर लीजिए, बट याद रखिएगा कि दूध उबला हुआ होना चाहिए। फुल क्रीम से बनाएंगे तो आपकी खीर बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पर पकाना है और थोड़ा सा चलाते हुए पकाना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े, क्योंकि कई बार साबूदाना इकट्ठा होने लगता है, बट यहाँ पर हमने इसे घी में भून लिया है तो ये बिल्कुल भी एक दूसरे में नहीं चिपकेगा। और आप देख सकते हैं दूध बिल्कुल भी नहीं फटा है। गैस का फ्लेम मीडियम रखने के बाद में इसे अच्छे से हमें बॉईल दिलवा लेना है और जैसे ही इसमें अच्छे से बॉईल आने लगेगा तो आप देखेंगे कि जो साबूदाना है ना धीरे धीरे ऊपर आने लगा है, तैरने लगा है। तो बस इसके साथ ही हम इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे हुए थे उन्हें भी ऐड कर देंगे। पर ये सारे के सारे ड्राई फ्रूट्स मैं अभी एक साथ नहीं ऐड करूँगी, इसमें से कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं बचा लूँगी जिन्हें कि बाद में गार्निशिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे। और इन्हें ड्राई फ्रूट्स में डालने के बाद में भी हमें थोड़ी देर तक इसे पकाना है। आप गैस का फ्लेम लो से मीडियम ही रखिएगा, उससे ज़्यादा देर तेज़ नहीं रखनी है आज हमें गैस की। और लगातार इसे चलाते हुए आप इस तरह से खीर को पकाएंगे। और कढ़ाई में अगर आप खीर बनाते हैं ना तो आपकी खीर सच में बहुत ही लाजवाब बनती है। कारण उसका ये है कि देखिए ऐसे दूध बॉईल होता है और साथ-साथ में जो ये ऐसे कढ़ाई के किनारे पर चिपकता है ना, तो आप इसको साथ-साथ करछी से हटाते रहिए। ऐसा करने से जो खीर है ना बहुत ही मलाईदार बनेगी। और आप देख सकते हैं इससे पहले जब मैं इसमें करछी चला रही थी तो दूध काफ़ी पतला लग रहा था, लेकिन अगर अब आप करछी पर देख सकते हैं इसकी मिल्क की एक अच्छी सी कोटिंग हो रही है और सारा साबूदाना जो है वो अच्छी तरह से ऊपर तैरने लगा है और ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब बारी आती है इसमें चीनी मिलाने की, तो चीनी दोस्तों अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें ऐड कीजिएगा। मैं एक चौथाई कप इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ और सफिशिएंट रहा था इतना मीठा इस खीर में।
चीनी डालने के बाद में भी हमें दो से तीन मिनट तक खीर को ज़रूर पकाना है, क्योंकि चीनी डालने के बाद में थोड़ा सा ये लिक्विड हो जाता है जैसे ही चीनी पिघलती है। तो दो से तीन मिनट तक इसे हम अच्छे से पका लेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम कर दिया मैंने ऑफ़ और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं और फिर उसके बाद में हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब खीर बनके हमारी तैयार हुई है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी बढ़िया है। अगर आप इससे ठंडा करेंगे तो थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। अगर कभी भी आपकी खीर इस तरह से थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है तो आप उसमें हल्का सा गुनगुना दूध करके जिसमें कि आप चीनी ऐड कर ले पहले ही और फिर मिक्स कर दीजिए, आपकी खीर बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। तो देखिए हमारी खीर बन कर के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। देखने में इतनी लाजवाब लग रही है ये और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये recipe पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ इससे फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर से कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर ज़रूर से कीजिएगा। अगर अभी तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please make sure कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों मिलती हूँ मैं अपने अगले वीडियो में, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। Bye bye, take care and जय माता दी।